तो आप
और चुनावी रणनीतिकार prashant kishor से india tv के संवाददाता विजय लक्ष्मी ने बात की।
हमारे साथ prashant kishor हैं, राजनीतिक रणनीतिकार हैं और जिस तरह का घटनाक्रम बिहार में पिछले चंद घंटों में दिखा उसी को लेकर उनसे बातचीत करेंगे। nitish kumar आठवीं बार शपथ लेने जा रहे हैं मुख्यमंत्री की बिहार के, और एक चीज जो सोशल मीडिया पर वायरल है कि नीतीश सबके हैं, यानी वो एन डी ए का भी हिस्सा रहे और अब महागठबंधन में भी बतौर मुख्यमंत्री एक बार फिर से आज शपथ लेंगे। आपको लगता है, क्योंकि बी जे पी कह रही है ये बिहार की जनता के साथ विश्वासघात है, अब prashant kishor जनसुराज के तहत पूरा बिहार घूमे हैं, आपको लगता है जनता भी उसी तरह से लेगी कि विश्वासघात हो गया?
देखिए, ये राजनीतिक पार्टियों का नजरिया है। जिसको नुकसान होता है वो विश्वासघात बताता है, जिसको फायदा हो रहा है वो इसको राज्य के जनता के हित में बताएगा। जनता को इससे बहुत कोई लेना देना नहीं है। उनके लिए इन्फॉर्मेशन है कि भाई ये सरकार पहले फॉर्मेशन ए में चल रही थी, आप फॉर्मेशन बी में चलेगी। दो हज़ार बारह से दो हज़ार बारह तेरह से ये छठवां प्रयोग है सरकार का। तो ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं जो भी प्रयोग पहले हुए हैं, जब भी वो प्रयोग होता है तो इसी आशा से होता है कि और ये बेहतर करेगा, वो नहीं हो पाया है। अभी तक वो राजनीतिक स्थिरता इस राज्य में नहीं लौटी है। मैं उसी दिशा में इसको देखता हूँ। उनको हमारी शुभकामना कि वो शायद इसको बेहतर चलाएं। अगले दो तीन साल में सरकार किस एजेंडे पर चलती है, अगर बिहार के जो बेसिक मुद्दे हैं, जो लोगों की समस्याएं हैं, वो बेहतर होगा तो इसका स्वागत है। किसने किसके साथ धोखा कर दिया, किसने किसके साथ धो, कौन धोखा खाया, किसने धोखा दिया, किन मुद्दों पर दिया, उनका कोई बहुत महत्व नहीं है। क्योंकि आज जिनको जो लग रहा है कि धोखा हुआ है वो सत्रह, अगर आज धोखा है तो सत्रह में भी धोखा था, उसका कोई बहुत राजनीति में महत्व नहीं है। एक दो दिन ये बात चलेगी, फिर वो बात ठंडी पड़ जाएगी। लंबे समय में महत्वपूर्ण यह है कि जो सरकार आ रही है इसकी प्राथमिकताएं क्या होंगी, उनका एजेंडा क्या होगा, उस एजेंडे को कितने कारगर तरीके से जमीन पर कर पाते हैं। अगर उसको कर पाएंगे तो जनता का समर्थन मिलेगा, अगर नहीं कर पाएंगे तो फॉर्मेशन आप चाहे कोई भी बना लें, आपको नीचे ही जाना है।
प्रशांत जी, चुनावी रणनीतिकार आपको कहते हैं और कहते हैं कि चुनाव की जो नब्ज है वो आपसे बेहतर कोई समझता नहीं है। तो अब अगर हम आगे की बात करें, क्योंकि बी जे पी कह रही है कि नरेंद्र मोदी के नाम पर जीतकर nitish kumar आए थे और अब ये विश्वासघात उसी आधार पर बता रही है, इसका चुनावी अगर हम आगे की बात करें, दो हज़ार चौबीस के लोकसभा की बात करें, पच्चीस के विधानसभा की बात करें, तो कैसा लगता है आपको कि how is this going to play out?
देखिए, चुनाव किसके नाम पर किस मुद्दे पर लड़ा गया था वो तो जनता के सामने है, चुनकर आए, अब आप उससे अलग होकर कोई दूसरा फॉर्मेशन बना रहे हैं। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि जरूरी यह है कि जब ये सरकार शपथ ले ले, अपनी प्राथमिकताओं को बताए कि वो किन मुद्दों को प्राथमिकताओं में शामिल करेंगे और कैसे उसको करेंगे, उसको इम्प्लीमेंट कर पाएं। तो पिछला वोट किसके नाम पर पड़ा था उसको फिर वही बात हो सकती है कि दो हज़ार पंद्रह में वोट बी जे पी के खिलाफ पड़ा था, लेकिन सरकार में तो दो हज़ार सत्रह में वो लोग आ गए थे। तो ये तो राजनीतिक कन्वीनियंस की बात है, जिसके पक्ष में बात जाएगी वो इसको जस्टिफाई करेगा, जिसके विरोध में जाएगा उसको क्रिटिसाइज करेगा।
बिहार में जाति जो है बड़ा फैक्टर है। अब जैसे nitish kumar इधर महागठबंधन में वापस आए हैं, यादव, कुर्मी, पचपनिया, मुस्लिम, आपको लगता है वो कंसोलिडेशन ऑफ वोट जो है वो nitish kumar के फेवर में आगे होगा?
देखिए, जाति कितना बड़ा फैक्टर है ये विवाद का विषय है। बहुत सारे
यहाँ कहते हैं वोट और जाति जो जो है, वोट और बेटी जाति में देना चाहिए, ये बिहार में बड़ा फेमस।
नहीं, वो ठीक बात है। बिहार में जाति एक बड़ी सच्चाई है, उतनी बड़ी सच्चाई है जितनी यू पी में है, राजस्थान में है, दूसरे राज्यों में है। ये जो लोग बताते हैं कि जैसे बिहार में ही सिर्फ जाति है, ऐसी बात तो है नहीं। जाति समाज की एक सच्चाई है और समाज की सारी सच्चाइयों को आप जब राजनीति करते हैं, खासकर चुनावी राजनीति करते हैं, तो आपको उन सच्चाइयों से वाकिफ होना पड़ता है, उनको समझना पड़ता है। उसमें कोई नई बात नहीं है। जहाँ तक ये सवाल है कि कौन सोशल समीकरण किधर चला जाएगा, ये तो समय बताएगा। जो एन डी ए की जब दो हज़ार सत्रह में जो एक्सपेरिमेंट किया गया या वापस से जो नीतीश जी एन डी ए में गए, उस समय भी सो कॉल्ड सारे विशेषज्ञों ने बताया कि एन डी ए का एकदम बहुत फॉर्मिडेबल सोशल समीकरण है, अब इसको कोई चुनौती नहीं दे पाएगा। और लोकसभा में एक बार को दिखा भी, चालीस में उनचालीस सीट वो जीत कर आए, लेकिन विधानसभा में अगर सरकार का परफॉर्मेंस लोगों को अच्छा नहीं लगा, चाहे वो कोविड की वजह से हो या किसी अन्य दूसरे वजह से, तो वही सोशल समीकरण के रहते हुए एन डी ए जो दो हज़ार दस में दो सौ पाँच सीट जीत कर आया था, उसको एक सौ बीस सीट जीतने में तकलीफ आई। तो ये अगर आप कह रहे हैं कि सिर्फ जाति पर ही वोट पड़ता है, तो फिर दो एन डी ए को दो दो हज़ार दस में जितने सीट पड़े मिले थे और जितनी उतनी सीट मिलनी चाहिए थी दो हज़ार बीस में भी। ऐसा तो है नहीं कि एन डी ए को जिन जातियों ने वोट किया था दो हज़ार दस में, वो सारी जाति के लोग बिहार छोड़कर चले गए हैं। तो इन चीज़ों को कभी कभी हम बहुत सिंप्लीफाई करके बताने लगते हैं कि भाई सारी जाति बस जाति उनके साथ वोट कर देगी। जाति भी एक फैक्टर है, जाति सिर्फ फैक्टर है ऐसी बात नहीं है, सारा वोट सिर्फ जाति पर नहीं पड़ता है।
nitish kumar को सुशासन बाबू कहा जाता है। बीस महीने में उन्होंने जब महागठबंधन छोड़ा तो सी बी आई का केस और वो तमाम चीजें, उस पर क्लैरिफिकेशन अपने सहयोगियों से मांगा और उसके नाम पर उन्होंने सरकार छोड़ी। अब दोबारा से वो उसी के साथ जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको लगता है कि जनता जो है ये nitish kumar की जो सुशासन वाली इमेज थी उसको झटका लगेगा इस पूरे डिसीजन से?
देखिए, ये बात आपको पूछना तो उन्हीं से चाहिए कि भाई किस मुद्दे पर छोड़े थे, किस मुद्दे पर आए थे, लेकिन राजनीति की जो सच्चाई है कि ये मुद्दे दो चार पाँच दस दिन तक चलेंगे, उसके बाद लोग भूल जाते हैं या लोग उसको पीछे कर देते हैं। महत्वपूर्ण यह है कि वो जो सरकार अभी बनी है ये कैसी चलती है। अगर ये सरकार अच्छा काम करेगी तो लोगों को इससे बहुत फर्क नहीं पड़ता है कि आप चार साल पहले क्या कहा था, नहीं कहा था, किस मुद्दे पर छोड़ा था, किस मुद्दे पर नहीं छोड़ा था। फॉर एग्जाम्पल, अगर कल होके सरकार के मिनिस्टर कल किसी करप्शन के केस में फंस जाएं, उनको उनके खिलाफ सबूत आ जाए, उनके खिलाफ चार्जशीट फाइल हो जाए, तो सरकार के लिए परेशानी का सबब बनेगी। अगर ऐसा कुछ ना हो, सरकार बहुत अच्छी चले, बिल्कुल ईमानदार लोगों की सरकार चले, करप्शन कम हो जाए, विकास हो, तो फिर इस बात को कोई नहीं खोल कर देखेगा कि आपने सत्रह में क्या कह के चुनाव गठबंधन छोड़ा था। महत्वपूर्ण यह है कि जो सरकार आज बन रही है वो कितनी ईमानदारी से चलेगी, वो भ्रष्टाचार पर उसका स्टांस क्या होगा, या दूसरे अन्य महत्वपूर्ण मुद्दे जो जनता के हैं उस पर उसका स्टांस क्या होगा।
एक तरफ सुशासन बाबू है nitish kumar, तो दूसरी तरफ आरजेडी है, जंगल राज और तमाम तरह के आरोप पिछले जब उन्होंने सरकार चलाई उन पर लगे। ये मिलन कैसे आपको लगता है बिहार में, हालांकि दूसरी बार हो रहा है, तो कैसे आपको लगता
देखिए, ये तो मतलब जो लोग हैं इस तरह के शब्दावली का प्रयोग करते हैं कि आरजेडी की जो सरकार थी वो जंगल राज था या फिर nitish kumar सुशासन बाबू हैं, सच्चाई हो ये जरूरी नहीं है। इसका प्रयोग पहले किया गया है लेकिन वो प्रयोग अलग था। दो हज़ार पंद्रह का महागठबंधन और ये जो आज बन रहा है या कल से बनने की जिस दिशा में लोग काम कर रहे हैं, इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। पंद्रह एक नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ उस विषय को लेकर, आइडियोलॉजी को लेकर, उस दल के खिलाफ एक राजनीतिक और प्रशासकीय दोनों ही प्रयोग था कि एक नया प्रयोग किया जाए, राजनीतिक दल जो आपस में समान विचारधारा के हैं लेकिन किन्हीं कारणों से अलग अलग हैं, वो सब एक साथ आकर चुनाव लड़ा, जनता का उन्होंने मैंडेट लिया, उसके बाद सरकार बनाई और उस सरकार को एक सात निश्चय का कार्यक्रम बनाया गया जिस पर चलाए जाने की बात कही गई। उसके मुकाबले आज जो बनाया जा रहा है ये तो कोई चुनाव तो हुआ नहीं है, पहले से जो लोग चुनकर आए हुए हैं उन दलों में संख्या के आधार पर एक नया फॉर्मेशन बनाया गया है। शायद कोई घोषणा पत्र या कोई प्राथमिकता की सूची आए न भी आए, वो देखने वाली बात होगी। तो इसको दो हज़ार पंद्रह के महागठबंधन के प्रयोग से सीधे कंपेयर करना ठीक नहीं होगा। हाँ, कुछ हद तक कुछ सिमिलैरिटी दोनों में हो सकती है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ उसका जो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है वो बिल्कुल ही अलग है। दो हज़ार पंद्रह के महागठबंधन की पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस बहुत अलग थी, आज की जो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है वो बिल्कुल लिमिटेड है मेरी समझ से। बिहार के नज़रिए से लोग ये देखना चाहेंगे कि बिहार में इसका क्या असर होता है, सरकार के कामकाज पे, सरकार के काम करने के तरीके में क्या बेहतरी होती है। अगर वो होगा तो लोग इसको समर्थन करेंगे।
है? राजनीतिक रणनीतिकार हैं आप, पॉलिटिशियन से हम पूछते तो कहते हैं ज्योतिषी नहीं है, लेकिन आप दो हज़ार चौबीस की रणनीति कांग्रेस पार्टी को भी समझा कर आए कि कैसे बेहतर कर सकते हैं अपनी स्थिति, तमाम प्रेजेंटेशन आपने उनको दिया। बिहार में कैसे आपको लगता है एज अ रणनीतिकार आप कहाँ देखते हैं आज का जो शपथ ग्रहण समारोह होगा, यहाँ से बिहार की राजनीति आगे कहाँ जाएगी? लोकसभा चुनाव में क्या फायदा होगा nitish kumar को, या आपको लगता है कि नुकसान हो सकता है इसका, क्योंकि बीजेपी तमाम तरह के डेवलपमेंट, डबल इंजन की सरकार और ये सारी बातें जो है वो करे।
देखिए, अगर जो सरकार अभी बन रही है, अगर ये अभी तक जो सरकार चल रही थी इससे बेहतर काम करके दिखाएगी तो उनको फायदा हो सकता है। लेकिन अगर वो सरकार वैसे ही चले जैसे पहले चल रही थी या उससे भी बदतर स्थिति में चले तो उसका बड़ा नुकसान भी होगा। It it all depends on कि सरकार कैसे चलती है।
आप ये मानकर नहीं चल सकते हैं कि सिर्फ ए ए बी के साथ चले गए, बी डी के साथ चले गए तो उससे कोई बहुत बड़ा राजनीतिक भूचाल आ जाएगा। ये भूचाल जो है ये सत्ता के गलियारों में आपको दिख रहा है, ये जरूरी नहीं है कि जनता के गलियारे में इतनी भूचाल।
पर ये सरकार अपना कार्यकाल कंप्लीट करेगी, आपको लगता है? पिछले
मे, मेरी शुभकामना है, करनी चाहिए। दो तीन साल तीन साल बाकी हैं, उनको मेहनत से चलाना चाहिए, सरकार चलनी चाहिए, इसमें दिक्कत क्या है?
ये भी कहा जाता है कि nitish kumar का नेशनल एम्बिशन है, प्रधानमंत्री की कुर्सी पर उनकी नजर है और शायद यही वजह हो सकती है कि वहां से यहाँ nitish kumar.
नहीं, मैं ऐसा नहीं देखता हूँ। मैं इसको बिहार स्पेसिफिक प्रयोग देखता हूँ। मैं कम से कम मेरी जो समझ है, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई किसी ने बैठ के रणनीति बनाई है, कोई ग्रुप है या कोई दलों का समूह है जिन्होंने मिलकर तय किया है कि राष्ट्रीय स्तर पर इस तरह से विपक्ष अपनी रणनीति बना सकता है और उस रणनीति के तहत बिहार में ये प्रयोग किया गया है, ऐसा मैं नहीं समझता हूँ। बिहार में ऐसा प्रयोग किया गया है, ये ठीक बात है और इसका कुछ असर राष्ट्रीय राजनीति पर पड़ सकता है क्योंकि बिहार बहुत बड़ा राज्य है, लेकिन वो इस बात का फंक्शन है कि ये जो नया प्रयोग यहाँ किया जा रहा है वो कितना सफल है प्रशासकीय स्तर पे और राजनीतिक स्तर पे।
लेकिन कांग्रेस पार्टी के साथ क्योंकि हाथ मिलाया है और राहुल गांधी वहां पर या कांग्रेस से ही कोई प्रधानमंत्री का पद का दावेदार होता है, आपको लगता है कि अब ये बदली परिस्थिति में nitish kumar भी उस पद के दावेदार हो तो विपक्ष को फायदा होगा?
मुझे इस बात की कोई समझ नहीं है और जहां तक मैं इस पर कुछ टिप्पणी अभी अगर मुझे करनी हो तो मैं यही कहूंगा कि ऐसी कोई जानकारी तो हम लोग को है नहीं कि, कि कोई बैठकर कहीं ये चर्चा हो रही हो कि नया प्रधानमंत्री का कैंडिडेट कौन होगा।
पर आपको लगता है नीतीश एक अच्छे कैंडिडेट साबित हो सकते हैं?
भाई जिसको भी जनता जिसको जिसको जि, मुझ, मुझसे क्यों मांगेगा कोई सलाह?
अगर सलाह आपसे कोई मांगे विपक्षी दल,
नहीं, बिल्कुल नहीं, मुझे कोई नहीं मेरे से सलाह मांग रहा है।
रणनीतिकार आप,
ज, जिसको भी जनता बेहतर समझेगी वो बन सकता है दावेदार।
पर आपको लगता है एक एफिशिएंट चेहरा nitish kumar?
नहीं, मेरे फिर देखिए, मैंने अभी किसी दूसरे इंटरव्यू में, प्रधानमंत्री का जो पद है वो मेरे एम्प्लॉय का पद नहीं है कि मैं बताऊं कि किसमें क्षमता है किसमें क्षमता नहीं है। किसमें क्षमता है ये तो सिर्फ जनता ही तय कर सकती है,
अंतिम सवाल, क्या जो आगे आने वाले विधानसभा बिहार के हैं उसमें आपको लगता है कि, हालांकि कास्ट कॉम्बिनेशन वाला सवाल मैं आपसे पूछ चुकी हूं, लेकिन तमाम जातियां जो हैं, चाहे वो कुर्मी हो, यादव हो, मुस्लिम्स हो, उनका समर्थन नीतीश बाबू एक बार फिर जुटा पाएंगे अगले विधानसभा चुनाव?
इसका दावा कोई नहीं कर सकता, इसका कोई दावा नहीं कर सकता है। उससे पहले अभी बहुत लंबी कहानी लिखी जानी है, उससे पहले लोकसभा का चुनाव होना है, विधानसभा के चुनाव में तीन साल का समय बाकी है। हम जैसा मैंने आपको बताया, एन डी ए के को लेकर सेम बात पहले कही गई थी कि एन डी ए का जो सोशल समीकरण है वो इतना मजबूत है कि उसको कोई चुनौती नहीं दे सकता है। लोकसभा में वो दिखा, चालीस में उनचालीस सीट एन डी ए जीत कर आया, लेकिन विधानसभा में वो वैसे ही बात नहीं दिखी। ये डिपेंड करता है कि जो सरकार अभी बन रही है वो कितना बेहतर चलेगी। अगर वो चलेगी तो सोशल समीकरण का भी उसको उसके पक्ष में बात हो सकती है, लेकिन अगर सरकार ठीक नहीं चलेगी तो सिर्फ सोशल समीकरण के आधार पर आप जीत कर आएंगे, ऐसी बात नहीं।
अभी आपको लगता है एन डी ए के सोशल समीकरण ज्यादा बेहतर है?
नहीं नहीं, मैं ये बात नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं जब एन डी ए बना था तब आप लोग यही बात कह रहे थे। सोशल समीकरण के आधार पर ही सिर्फ अगर चुनाव होते तो लोग सरकार बनाते, जाकर छुट्टी पर चले जाते, चुनाव जिस दिन होता फिर वापस आ जाते, सोशल समीकरण के आधार पर जीत कर चले आते। आप पूरे तीन साल फास्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं और ये ये नहीं करेंगे इस तीन तीन साल में सरकार को कुछ करना भी है या नहीं करना है, उसका कोई परफॉर्मेंस भी है, पब्लिक वो भी देखती है।
लास्ट सवाल, लॉ एंड ऑर्डर आपको लगता है बड़ा इशू रहेगा इन दो साल के, ये अभी जो आगे सरकार है?
लॉ एंड ऑर्डर पहले भी इशू था, हमेशा इशू रहेगा। बिहार जैसे राज्य में हिंदी हार्टलैंड में जनरली हम लोग देखते हैं और बिहार में तो खासकर लॉ एंड ऑर्डर बड़ा इशू था और बड़ा इशू आगे रहेगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो prashant kishor साहब कह रहे हैं कि आगे क्या होगा वो वो नहीं बता सकते हैं, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर जरूर आने वाले दिनों में भी एक बड़ा इशू बिहार की राजनीति में रहने वाला है। कैमरा पर्सन मुकेश सिन्हा के साथ Vijayalakshmi, India TV, Patna.
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।